बीजेपी नेता एड़ोकेट आसिस एलार का नविमबई में दोरा पार्टी विधायकों और प्रमुख नेताओं के साथ की चुनाओ पर चर्चा नविमबई में मनपा चुनाओ को लेकर बीजेपी की तयारियों का जाजाले ने आज बीजेपी नेता और नविमबई प्रभारी एड़ोकेट आसिस एलार ने पार्टी के एहरोली विधायक गनेशनाओ कं बेलापुर के विधायक मंदा मातरे के यहाँ दोरा किया दोनों नेताओं के साथ बैठक में एड़ोकेट आशिश शेलार ने महाविकास आगाडी के साथ सीधी लड़ाई में बीजेपी की ताकत और मनपा चुनाओ की तयारियों से जुड़े थमाम मुद्दों पर चर्चा की नवी मुंबई चुनाओ प्रभारी शेलार ने बीजेपी मलसी रमेश दादा पाटिल और जिलाध्यक्ष रामचंदर घरत के आवास पर भी भेट दी उन्होंने विधायक गनेशनाईक और मंदा मात्रे के नत्रुत में महानगरपाली का चुनाओ ले जाने और बहुमत के कित हासिल करने का विश्वास जताया बीजेपी ने ताशे चेलार ने और क्या कुछ कहा आई ये सुनाते हैं महाविकास अगाडिला फटका नक्की बसेल कांगांचे पाय आनी हाथ एकमेका बदे खेच्वने आताश जास्ती रस्ती केचा है केवल विकास विकास अनी विकास नभी मुंबईचा विकास जो आतपरंत केला त्याच मारगावर अतिशेक जलत गती ने बुलेट ट्रेंचा स्पीड ने विकास अची गती वारवावी हाथ जेने किती हीन घानेरेडा प्रकारचे राजगारन जरी सत्यत बसनार्य पक्षानी केला अनि या घानेरेडा नी हीन प्रकारचा फोड़ा फोड़िला जनता मतदानाचा दुशी सूतर देल आनि ते उत्तर भाजबचा विजयाद जसेल वहीं बीजेपी मलसी रमेज दादा पाटिल ने नौइमबई प्रभारी एड़ोकेट आश्री सेलार के साथ चर्चा का बेवरा दिया उन्होंने कहा कि बीजेपी मनपाचुनाओं में तीन पाटियों की महाविकास आघारी के साथ कैसे मुकाबला करे इस रणनीती पर चर् अंदर बाद नवीन मुंबई तील जे भारतिया जनता पाटिचे कारे करता है चांची मत अजमनार से प्रेतन के ले चंची मत जानून घेने चे प्रेतन के ले आणी बरीच चर्चा के लिए कशा प्रकारे आपलेला इन इवर नूख दिंगता ही इस तीन पक्सें चे आगा जनता पाटिचे जन्डा रोवला पाईजे हाँ दूस्तिकों अतना अज शेलार सहाँ बने आमचे आज घरी आले होते हमचे शी चर्चा के लिए पूड़े ते आता पक्साबरों बोलू निर नहीं के ना रहे Bureau Report TV1 India